दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। NCVT ITI के एग्ज़ाम पेपर लेकर एक बार फिर उपस्थित हैं। दोस्तों ये पेपर Wireman की ट्रेड थ्योरी का है और 3rd semester का है, जिनके बैक लगी हुई थी। अभी रिसेंटली ये पेपर हुआ है दोस्तों, 7 अक्टूबर 2021 का ये पेपर है। अगर आपने पेपर दिया है तो अपनी आंसर की का मिलान कर लीजिए कि आपके कितने सही हो रहे हैं, क्या आप पास है या नहीं है। यदि आप competition exam की तैयारी करते हैं तब भी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि इसमें Wireman ट्रेड थ्योरी से संबंधित 50 क्वेश्चन है जो कि सेम Electrician के जैसे ही होते हैं, इसलिए आपको 50 क्वेश्चन सीखने को मिलेंगे। सभी क्वेश्चन को हम पूरी तरह से विस्तार से आपको एक्सप्लेन करके उत्तर बताएंगे। एक्सप्लेन करने का तरीका पसंद आ जाए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। हमारे चैनल पर आप नए हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करना। अपने दोस्तों को इस वीडियो को आगे फॉरवर्ड आप ज़रूर करें। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। हमारा एंड्रॉयड ऐप अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो ज़रूर ज़रूर ऐप को डाउनलोड आप करें। चलिए दोस्तों क्वेश्चनों से शुरू करते हैं। और क्वेश्चन पेपर दोस्तों जिस बच्चे ने भेजे हैं वो हिंदी में ही है, तो I am sorry to say for English, क्योंकि काफ़ी बच्चे हैं जो इंग्लिश की डिमांड करते हैं। जब पॉसिबल होता है तो हिंदी इंग्लिश दोनों में देते हैं, लेकिन जब संभव नहीं है तो केवल एक ही लैंग्वेज में देंगे। सवाल आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों कि चित्र में दिखाए गए घटक के प्रतीक की पहचान करें। एनोड कैथोड नाम के दो सिरे हैं और डायोड के आगे का सिरा जेड की आकृति में है, तो दोस्तों इसका नाम होता है जिनर डायोड। बहुत ही सिंपल सा है, डी उत्तर हो जाएगा। देखो डायोड वाला जो है उसका सिंबल होता है यूं बिल्कुल सीधा, डायक जो है उसमें आमने सामने दो डायोड विपरीत जुड़े होते हैं। एलईडी में बाहर दो तीर के निशान निकले रहते हैं और जिनर डायोड में आगे जो कैथोड है वहाँ पर जेड की आकृति बनती है, जैसा कि इसमें बन भी रही है। सो हमारा आंसर यहाँ डी है। अगर आप डी करके आए हैं तो सही काउंट कर लीजिए इसको। आगे दोस्तों सवाल पूछें कि ट्रांजिस्टर में कितने टर्मिनल होते हैं। My dear, जब ट्रांजिस्टर के आगे यहाँ नाम नहीं बताया ना कि किस ट्रांजिस्टर की बात कर रहा है, तो जनरली ट्रांजिस्टर हमारे तीन तरह के आते हैं। देखो मैं बताऊं आपको, बीजेटी, यूजेटी और एफईटी, और इन तीनों ही ट्रांजिस्टरों में तीन तीन टर्मिनल होते हैं। क्योंकि इसने केवल इतना पूछा है कि how many terminals, इसने ये नहीं पूछा ना कि कौन कौन से टर्मिनल होते हैं। बीजेटी में भी तीन होते हैं, यूजेटी में भी तीन होते हैं और एफईटी में भी तीन होते हैं। इसलिए दोस्तों इसका उत्तर बी करना है। ये ए गलत टिक लगाया हुआ है, इसकी तरफ ध्यान नहीं देना। हाँ, अगर जंक्शन पूछ लेता ना फिर डिपेंड करता कि वो किस ट्रांजिस्टर के बारे में पूछना चाह रहा है।
अभी हमारा बी उत्तर है नो डाउट यहाँ पर, और ध्यान रखना तीनों के। चलो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, बीजेटी, यूजेटी और एफएटी, इन तीनों के जो तीन तीन टर्मिनल होते हैं उनके नाम कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। एससीआर का कंट्रोल टर्मिनल कौन सा होता है? पूरा नाम इसका सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर होता है। तीन टर्मिनल होते हैं, एनोड, कैथोड और गेट। तो एनोड और कैथोड के बीच अगर हम पोटेंशियल सही तरीके से दे भी देते हैं, यानी फॉरवर्ड बायस में, तब भी इसमें धारा का चालन नहीं होता है। ये सेमी कंट्रोल डिवाइस माना जाता है, यानी जब तक इसके गेट सिरे पर हम कोई वोल्टेज आरोपित नहीं करते हैं तब तक इसमें से धारा का चालन नहीं हो पाता है। इसलिए गेट जो है इसका कंट्रोल एलिमेंट माना जाता है, कंट्रोल सिरा माना जाता है। बेस नाम का सिरा तो इसमें होता ही नहीं है। अगला सवाल बहुत ही सिंपल है दोस्तों, जो सिंपल है उनको थोड़ा सा जल्दी भी करवाना चाहूँगा मैं, क्योंकि पचास क्वेश्चन है नहीं तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। हीटर की कॉयल को गर्म करने के लिए तो नाइक्रोम होता है, निकिल क्रोमियम की मिश्र धातु है, अस्सी प्रतिशत निकिल बीस प्रतिशत क्रोमियम होता है। ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिक आयरन में थर्मोस्टेट का काम क्या है? तो थर्मोस्टेट टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए लगता है, और ध्यान रखना हीटिंग एलिमेंट के सीरीज में लगता है। बायोमेट्रिक स्ट्रिप होती है इसमें, यानी द्विधात्विक पत्ती होती है और कुछ भी नहीं होता है, गर्म होकर हट जाती है, ठंडी होकर पुनः लग जाती है। थर्मल ओवरलोड रिले के जैसा बिल्कुल इसका सिद्धांत होता है थर्मोस्टेट का। छत पंखे में किस प्रकार की मोटर है? तो छत पंखे में परमानेंट कैपेसिटर मोटर होती है, हम सब जानते हैं। लगभग दो से ढाई माइक्रोफैराड का कैपेसिटर होता है। स्टार्टिंग वाइंडिंग परमानेंट लगी रहती है, इसलिए नाम परमानेंट रख दिया। किस प्रकार के जनरेटर को कांस्टेंट वोल्टेज जनरेटर कहते हैं? शंट जनरेटर की वोल्टेज कांस्टेंट मानी जाती है, इसलिए शंट जनरेटर को नियत वोल्टेज वाला जनरेटर बोलते हैं। कम्यूटेटर सेगमेंट बनाने के लिए किस पदार्थ का उपयोग करते हैं? तो हार्ड ड्रान कॉपर कम्यूटेटर के लिए होता है। बहुत ही सिंपल है, competition exam की तैयारी कर रहे हैं वो बच्चे तो इसका बहुत आसानी से उत्तर कर पाएंगे। वेव वाउंड जनरेटर के लिए समीकरण क्या होती है? देखो दोस्तों, जनरेटर की ईएमएफ समीकरण के लिए फॉर्मूला होता है फाई जेड एन पी बटे सिक्सटी ए। तो एक फॉर्मूला तो ये याद रखो। अब वेव वाउंड में क्या होता है कि ए का मतलब होता है समांतर रास्ते, और समांतर रास्ते होते हैं दो, तो ये वेव वाउंड के लिए फॉर्मूला बन जाएगा। वहीं अगर लेप वाउंड के लिए बात करें तो लेप वाउंड में पी और ए बराबर होते हैं, तो इसलिए इसको काट भी सकते हो, फाई जेड एन बटे सिक्सटी, ये लेप वाउंड के लिए बन सकता है। यानी ओवरऑल तीन फॉर्मूले याद रखो, एक जो कंप्लीट फॉर्मूला है, एक वेव वाउंड के लिए ए बराबर दो रख दो, और एक लेप वाउंड में ए और पी को आपस में डिलीट भी कर दो। आगे दोस्तों सवाल पूछा, दिखाए गए जनरेटर का नाम क्या है? देखो भाई बात सीधी सी है कि शंट फील्ड भी दिखा रखा है, सीरीज फील्ड भी दिखा रखा है, इसका मतलब जनरेटर है तो कंपाउंड ना, तो डी उत्तर तो किसी हालत में हो ही नहीं सकता।
ऑप्शन या तो ए होगा या बी होगा, क्योंकि इसने क्यूमुलेटिव या डिफरेंशियल भी नहीं पूछा। तो सीधी सी बात है ये शॉर्ट शंट है, क्योंकि जब शंट फील्ड केवल आर्मेचर के समांतर में हो तो इसे शॉर्ट शंट कहा जाता है। ठीक है, तो ए उत्तर सही होगा, शॉर्ट शंट कंपाउंड जनरेटर इसका उत्तर आएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि किस जनरेटर में शंट फील्ड फ्लक्स को सीरीज फील्ड फ्लक्स के द्वारा विरोध किया जाता है। देखो जिसमें अपोजिशन होता है ना उसको डिफरेंशियल कंपाउंड बोलते हैं। ठीक है, जिसमें दोनों सहयोग करते हैं वो क्यूमुलेटिव कंपाउंड है, तो इसमें भी ये गलत टिक लगाया हुआ है, उत्तर इसका ए सही रहेगा। इन, अंतरीय कंपाउंड यानी डिफरेंशियल कंपाउंड बोलते हैं। आगे कह रहा है कि चित्र में दर्शाए गए एक्स भाग का नाम क्या है। देखो अगर इसको थोड़ा सा आप ध्यान से देखें ना तो ये तो है मेन पोल, जबकि ये जो डार्क कर रखे हैं ना ये कहलाते हैं इंटरपोल, क्योंकि तुलनात्मक रूप से इंटरपोल जो होते हैं वो मेन पोल की अपेक्षा छोटे होते हैं। और आप ध्यान से देखिए कि मेन पोल का साइज जो है ना वो इस तरह से बढ़ाया हुआ है। वैसे देखो पोल शू लगाए हुए हैं, पोल शू जो होते हैं वो जनरली मेन पोल के साथ ही लगाए जाते हैं, इंटरपोल के साथ नहीं। तो इसमें ये ए नहीं बी सही होगा, इंटरपोल आएगा इसका। ठीक है, और इसी तरह से नेक्स्ट छोटा सा सवाल पूछा है एम एन ए का पूरा नाम, तो मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस होता है, इसका डी उत्तर सही आएगा। इसी तरह से एक और जी एन ए भी होता है, तो उसका पूरा नाम ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सिस होता है। किस जनरेटर में वोल्टेज रेगुलेशन का मान उच्च होता है? अब देखो दोस्तों इसने पूछा है उच्च, उच्च का मतलब होता है वैल्यूएशन या परसेंटेज की बात करें तो हाईएस्ट या उच्चतम जो होता है वो सीरीज जनरेटर में मिलता है। उच्च वैल्यू की बात करें तो सी आएगा इसमें। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि डीसी कंपाउंड जनरेटर का कौन सा प्रकार लाइट और पावर लोड के लिए काम में लिया जा सकता है? तो लाइट और पावर लोड जो है ये नॉर्मल या सामान्य भार की श्रेणी में आते हैं और इसमें हमारा फ्लैट कंपाउंड जनरेटर जो है वो काम में लिया जाएगा। ए उत्तर इसका सही होगा, फ्लैट कंपाउंड आएगा। डीसी मोटर में टॉर्क की इकाई पूछी है तो देखो न्यूटन मीटर में होता है टॉर्क, वाट में नहीं होता, ध्यान रखो, ठीक है ना। टॉर्क बराबर एफ इंटू आर होता है, फोर्स इंटू रेडियस। शाफ्ट पर कितना बल लगाया न्यूटन में, त्रिज्या कितनी है शाफ्ट की मीटर में, तो टॉर्क की इकाई न्यूटन मीटर होती है, ठीक है। स्टार्टिंग टॉर्क बहुत अधिक किस मोटर का है? डीसी सीरीज मोटर आएगा ना, सीरीज मोटर का टॉर्क सबसे अधिक होता है ना। ये जिसका भी पेपर है बहुत ज़्यादा गलत कर रखे हैं, बहुत ज़्यादा गलत टिक लगा रखा है, मुझे तो डर लग रहा है पास होगा कि नहीं होगा।
डीसी मोटर का नाम क्या है? चित्र में आपको एक मोटर दिखाई है, देखो ये आर्मेचर है और फील्ड वाइंडिंग देखो इसके समांतर में जुड़ी हुई है। दूसरी बात, थोड़ा सा आप अगर इसको ध्यान से देखें तो फील्ड वाइंडिंग के टर्मिनलों के नाम देखो ई वन और ई टू लिखा हुआ है। तो ई वन ई टू जो टर्मिनल होते हैं वो शंट मोटर के होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। सी उत्तर आएगा। देखो डीसी सीरीज मोटर कैसे कर रखा है इसने, क्लिक पता नहीं क्यों, या तो जानबूझ के गलत लगाए। सीरीज मोटर में फील्ड वाइंडिंग आर्मेचर के सीरीज में होती है, यहाँ देखो समांतर में जुड़ी हुई है, स्पष्ट दिखाई दे रहा है। अगला सवाल है कौन सी मोटर केवल लोड के साथ ही स्टार्ट करें, तो वो भी सीरीज मोटर है हमारी। सीरीज मोटर को कभी बिना बाहर के स्टार्ट नहीं कर सकते ना आपने। डीसी मोटर, कंपाउंड मोटर को स्टार्ट करने के लिए किस स्टार्टर का उपयोग करेंगे? अब देखो डी एल स्टार डेल्टा कैसे आ जाएंगे, ये तो दोनों है ही थ्री फेज मोटरों के स्टार्टर, डीसी मोटर के तो स्टार्टर ये दो हैं। तो टू पॉइंट जो है वो केवल सीरीज मोटर के लिए लगता है और फोर पॉइंट जो है वो कंपाउंड और शंट मोटर के लिए आता है। तो इसमें जो अपना आंसर है वो क्या आएगा, सी आएगा। आगे डीसी मोटर की स्पीड कंट्रोल का तरीका पूछा है, तो देखो ये आर्मेचर है और ये फील्ड वाइंडिंग है, दोनों सीरीज में लगे हुए हैं। और यहाँ से देखो सप्लाई वोल्टेज आ रही है, वहीं पर सीरीज में हमने एक तरह से रियोस्टेट या रेगुलेटर लगा दिया, तो ये कहलाता है सप्लाई वोल्टेज कंट्रोल मेथड, ठीक है। देखो फील्ड में टेपिंग कहीं नज़र नहीं आ रही। आर्मेचर डाइवर्टर जो होता है वो आर्मेचर के समांतर में लगना था, फील्ड डाइवर्टर फील्ड के समांतर में लगना था। अगर आप डायग्राम को ध्यान से देखें तो ये हमारे सीरीज में लगा हुआ है फील्ड और आर्मेचर दोनों के। सप्लाई वोल्टेज कंट्रोल मेथड है, ए उत्तर इसका सही रहेगा। अगला सवाल है सामान्य से कम गति प्राप्त करनी है शंट मोटर में, कौन सी गति लेंगे? हाँ ये टिक इसका बिल्कुल सही लगा हुआ है, आर्मेचर कंट्रोल मेथड बोलते हैं इसको, सामान्य से कम गति के लिए। वहीं फील्ड कंट्रोल मेथड जो है वो सामान्य से अधिक गति के लिए काम में लेते हैं। फील्ड टेपिंग विधि और फील्ड डाइवर्टर विधि इसमें काम में नहीं लेंगे शंट मोटर में, क्योंकि ये सीरीज मोटर की गति नियंत्रण की विधियां हैं। तो यहाँ पर इसका बी उत्तर बिल्कुल सही है, सामान्य से अधिक गति के लिए होता तो ए उत्तर कर देते। अगला दोस्तों सवाल है कि डीसी मोटर की वाइंडिंग में अर्थ लीकेज का पता लगाना है, कौन सा टेस्ट करेंगे? ग्राउंड टेस्ट बोलते हैं उसको। देखो कंटिन्यूटी या ओपन सर्किट टेस्ट जो होता है ये कंटिन्यूटी चेक करने के लिए कि मोटर कहीं से ओपन तो नहीं हो गई। शॉर्ट सर्किट होता है वाइंडिंग कहीं से शॉर्ट नहीं हो गई हो, तो इसको ग्राउंड टेस्ट बोलते हैं। बिल्कुल ये भी इसका सही उत्तर है, बी आएगा, ग्राउंड टेस्ट बोलेंगे लीकेज का पता लगाने के लिए। तीन फेज वोल्टेज का कोणीय विस्थापन कितना होता है? तो 120 डिग्री इलेक्ट्रिकल होता है ना। बहुत ही साधारण सा है।
सिंगल फ़ेज़ में 90 डिग्री का और थ्री फ़ेज़ में 120 डिग्री का। डेल्टा संयोजन में फ़ेज़ वोल्टेज 415 है तो लाइन वोल्टेज भी कितनी आएगी? 415, क्योंकि डेल्टा में लाइन वोल्टेज और फ़ेज़ वोल्टेज बराबर होती है, है ना। ये उत्तर सही हो जाएगा यहाँ पर। बहुत ही साधारण सा क्वेश्चन दिया है। शक्ति मापने की तीन वाट मीटर विधि है, कुल शक्ति कैसे मापी जाएगी? तीनों वाट मीटर की रीडिंग को जोड़ा जाता है, W one plus W two plus W three. एक वाट मीटर मान लो सौ वाट, दूसरा मान लो पचास वाट और तीसरा मान लीजिए कि दो सौ वाट रीडिंग दे रहा है, तो टोटल तीन सौ पचास वाट हो गया। बहुत ही साधारण पेपर है, लेकिन जब IT कर रहे होते हैं तब बच्चों को ये पता नहीं क्यों समझ नहीं आता है। अब देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि हाई स्पीड के जो अल्टरनेटर होते हैं उनमें किस प्रकार का रोटर है? स्मूथ सिलेंड्रिकल आएगा। वैसे देखो अल्टरनेटर के रोटर दो ही तरह के होते हैं, सिलेंड्रिकल और सेलिएंट पोल प्रकार के। सेलिएंट पोल वाले होते हैं निम्न गति के लिए, मध्यम गति के लिए, जैसे हाइड्रो पावर प्लांट हो गया। और जो स्मूथ सिलेंड्रिकल है ये हाई स्पीड में होते हैं, जैसे टर्बो अल्टरनेटर है, स्टीम अल्टरनेटर है, थर्मल पावर प्लांट जो होते हैं ना उनमें। और बड़े अल्टरनेटरों में एक्साइटेशन कहाँ से देते हैं? देखो बड़े अल्टरनेटरों में एक्साइटेशन हमेशा सेपरेट होता है, ये ध्यान रखना, यानी वो पृथक उत्तेजित होता है, स्वयं उत्तेजित कभी नहीं होता है। और उसमें पृथक उत्तेजन के लिए हम एक्साइटर लगाते हैं, और एक्साइटर जनरली क्या होता है? डीसी शंट जनरेटर होता है। अल्टरनेटर के रोटर को उत्तेजित करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? एक्साइटर लगाते हैं कि नहीं? और एक्साइटर क्या होता है? डीसी का शंट जनरेटर। अल्टरनेटर की रेटिंग पूछी है तो अल्टरनेटर की रेटिंग केवीए में होती है, ए उत्तर आ जाएगा। ठीक है, मोटरों की रेटिंग किलोवाट में होती है, ट्रांसफार्मर की भी रेटिंग केवीए में ही होती है अगर सवाल पूछे। केवीए आर रिएक्टिव पावर की इकाई है और के डब्ल्यू एच ऊर्जा खपत की इकाई होती है। अल्टरनेटर को पैरेलल में क्यों चलाते हैं? इसलिए चलाते हैं कि हमें ज़्यादा लोड की ज़रूरत है। जैसे अपने प्लांट में एक अल्टरनेटर 250 मेगावाट लाइट जनरेट करता है, हमें पता है ना कि अगर 400 मेगावाट लोड देना है तो क्या करेंगे फिर ढाई सौ ढाई सौ के दो जनरेटर पैरेलल में चलाएँगे। तो यहाँ पर ढाई सौ ढाई सौ की छः यूनिट लगी हुई है, यही तो कारण है। फिर उत्तर क्या आएगा? बी आएगा इसका, अधिक लोड साझा करने के लिए ज़रूरी है। ठीक है, हम इस पर क्या कर सकते हैं? अधिक भार डाल सकते हैं, ज़्यादा लोड दे सकते हैं। अगला हमारा सवाल है कि दो फेज अल्टरनेटर के समांतर ऑपरेशन के लिए कितने लैंपों की आवश्यकता होगी? दोस्तों ये अच्छा सवाल पूछा इन्होंने, क्योंकि हम अल्टरनेटर के समांतर क्रम जांच करते हैं तो ब्राइट लैंप, डार्क लैंप या डार्क एंड ब्राइट लैंप विधि का उपयोग करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इसमें तीन सेट लैंपों का उपयोग किया जाता है और प्रत्येक सेट में दो दो लैंप होते हैं, तो कुल छः लैंपों की आवश्यकता होती है। ये इसका बिल्कुल सही टिक लगाया हुआ है, बी उत्तर यहाँ पर सही होगा।
अगला सवाल है, अल्टरनेटर के समांतर ऑपरेशन के लिए सही समय दर्शाने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण का नाम क्या है? देखो यहाँ पर सही समय का मतलब होता है आइसोलेटर स्विच जो है ना वो मैनुअली दबाना पड़ता है। जब सारी शर्तें सही हो जाती है ना तो बटन किस समय बटन दबाना है, तो इसके लिए फिर सिंक्रोस्कोप होता है। इसमें क्या है, ऊपर एक है ना ग्रीन इंडिकेटर आ जाता है, ठीक है, जब सारी शर्तें सही हो जाती है तो, यानी सिंक्रोस्कोप है जो अपन को ये बताता है कि कब आपको आइसोलेटर स्विच ऑन करना है, यानी अब जनरेटर में सारी सम, जो शर्तें हैं वो पूरी हो चुकी है। अगला सवाल है, किस सिंगल फेज इंडक्शन मोटर के पास स्टार्टिंग टॉर्क सर्वाधिक है? उच्चतम स्टार्टिंग टॉर्क करेंगे तो डबल कैपेसिटर आएगा इसमें, ठीक है, दो कैपेसिटर है ना। देखो स्प्लिट फेज इंडक्शन और शेडेड पोल का तो कम है ही। कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन रन में क्या है, एक ही कैपेसिटर है, जबकि इसमें दो कैपेसिटर है तो डबल कैपेसिटर ही आएगा। आगे कह रहे हैं कि चित्र में दर्शाए गए एक्स भाग का नाम क्या है। दोस्तों इसको ध्यान से अगर देखें ना तो बहुत कुछ ये समझाएगा आपको। वास्तव में ये शेडेड पोल मोटर में पोल की संरचना दिखाई गई है और हम सब जानते हैं कि बड़ा भाग जो होता है उसको सेलिएंट और छोटे भाग को शेडेड पोल बोलते हैं, या फिर ये शॉर्ट कॉइल जो होती है इसको शेडिंग रिंग भी कहा जाता है। दोस्तों इसका उत्तर बी आएगा, शेडिंग रिंग है, शेडिंग कुंडली है जो फेज अंतर उत्पन्न करने का काम कर रही है, एक फेज को दो फेजों में बांटने का काम करती है। कौन सी सिंगल फेज मोटर एसीडीसी दोनों पर प्रचालित हो सकती है? देखो एसीडीसी दोनों पर प्रचालित होती है तो यूनिवर्सल मोटर है, है ना। इसने फिर गलत टिक लगा रखा है। भाई जिसका भी पेपर है उसने तो बहुत गलत किए हैं, पास होना बहुत मुश्किल है। किस मोटर में स्टेप्स में क्रिया होती है? अब देखो नाम से ही पता लग रहा है स्टेपर मोटर और स्टेप में क्रिया, तो इतना तो सोच समझ कर अगर आप तुक्का लगा सकते थे, लगाना चाहते थे, सी उत्तर आएगा। अगला सवाल है, रेफ्रिजरेटर और एसी में किस प्रकार की मोटर है? तो ये इसका उत्तर आएगा डी, डबल कैपेसिटर मोटर होती है, है ना। Capacitor start capacitor run motor होती है। इसमें भी गलत निशान लगाया हुआ है, डी उत्तर कर देना अभी के लिए फिलहाल सही है। और थ्री फेज इंडक्शन मोटर में जो घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र बनता है जिस गति पर, उसे हम सिंक्रोनस गति बोलते हैं। घूमने वाले चुंबकीय क्षेत्र की गति को क्या कहा जाता है? सिंक्रोनस गति कहा जाता है। और ये फॉर्मूला एफ इंटू एक सौ बीस बटा पी से ज्ञात की जाती है। चित्र में दिखाए गए एक्स चिन्हित भाग का नाम क्या है? देखो दोस्तों ये इंडक्शन मोटर का स्टेटर दिखाया है और ये अंदर यहाँ इस भाग की बात कर रहा है, तो ये जो है ना ये वाइंडिंग है, ठीक है। ये योक या बॉडी हो गई, ये टर्मिनल बॉक्स हो गया। और अगर इसके पहले की बात करते तो कोर है, उसके बाद की बात कर रहा है तो वो क्या है, स्टेटर वाइंडिंग है, सी उत्तर आएगा, ठीक है। योक या फ्रेम जो है वो बाहरी भाग कहलाता है, ठीक है, सी उत्तर आएगा, गलत निशान इसमें भी है।
अगला सवाल है, स्क्रूल केज इंडक्शन मोटर के वाउंड रोटर के लिए किस प्रकार का उपयोग करते हैं? स्क्रूल केज रोटर जो होती है ना, इसमें चालक छड़ें होती है। वो चालक छड़ें या तो एल्यूमिनियम की होती है या कॉपर की होती है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का उत्तर डी करेंगे हम, क्योंकि इसका देखो रीज़न क्या है मैं आपको बताऊँ, क्योंकि इसने यहाँ पर सीधा लिखा है कॉपर की छड़ें, तो चालक छड़ों से ही शॉर्ट किया जाता है। यहाँ पर इसने एल्यूमिनियम छड़ नहीं लिखा, लेकिन करने को ये, ये कन्फ्यूजन वाला है, आप कर सकते हैं, इसमें ऑब्जेक्शन भी हो सकता है, क्योंकि केवल इसने पदार्थ पूछा है, तो पदार्थ एल्यूमिनियम भी होता है और कॉपर भी है। छोटी मोटरों में एल्यूमिनियम का ये रोटर होता है, केज टाइप रोटर जो होता है ना वो, ठीक है। बड़ी मोटरों में कॉपर रिंग होती है, तो डी उत्तर कर देंगे अभी तो कॉपर बाहर आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर में कोर को लेमिनेट क्यों करते हैं? लेमिनेशन करते हैं एडी करंट हानि कम करने के लिए, बी उत्तर आएगा, ठीक है। सिलिकॉन स्टील की क्यों बनाते हैं, तब आपको करना था स्ट्रेसिस हानि कम करना, है ना। इजी क्वेश्चन है, ज़्यादा इनको डिटेल देने की जरूरत ही नहीं है। स्क्रूल केज इंडक्शन मोटर के रोटर को स्क्यूड क्यों बनाया जाता है? स्क्यूड का मतलब ऐसे तिरछा, समांतर ना होकर के थोड़ा तिरछा बनाते हैं, मैग्नेटिक हमिंग कम करने के लिए होता है। तीन चार कारण है इसके, और भी मैंने लिखाया है। मैग्नेटिक लॉकिंग या कोगिंग से बचाव करना भी उसका उत्तर होता है। यूनिफॉर्म टॉर्क जनरेट करेगा परिचालन के दौरान, तो तीन होते हैं, मैंने क्लास में कंप्लीट बताया हुआ, ध्यान रखना। Semi auto star delta starter में कितने कॉन्टेक्टर होते हैं? तो सेमी ऑटो और फुली ऑटो में कॉन्टेक्टर तीन तीन ही होते हैं, बस फ़र्क इतना सा है कि फुली ऑटो में एक टाइमर लगा रहता है जो निर्धारित समय के बाद स्टार से डेल्टा में उसको कन्वर्ट कर देता है। और आगे पूछ रहे हैं कि स्टार्टर के प्रतीक का नाम क्या है। देखो अगर इसमें यहाँ पर स्पष्ट डीओएल होता है ना, तब लिखा रहता है डीओएल। स्टार डेल्टा हो तो स्टार, डेल्टा के अंदर स्टार का चिन्ह बना रहता है, तो ये हमारे ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर का प्रकार है, ठीक है। डीओएल में डीओएल लिखा रहता है, स्टार डेल्टा में स्टार डेल्टा का चिन्ह होता है, यानी डेल्टा और उसके अंदर स्टार। और ये जो सिंबल है ये ऑटो ट्रांसफार्मर का है, बी उत्तर आएगा। इसने यहाँ पर फिर डी कर रखा है तो ये भी इसका गलत है। अगला सवाल है, किस इंडक्शन मोटर में रोटर सर्किट तोड़ने के लिए एक्सटर्न है, सॉरी रोटर सर्किट के लिए एक्सटर्नल रेजिस्टेंस शामिल किया जाता है? तो ये बिल्कुल सही है, स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर आएगा। मतलब रोटर परिपथ में बाहरी प्रतिरोध तो स्लिप रिंग मोटर में ही जुड़ता है ना। और अगला सवाल है, गति नियंत्रण की कौन सी विधि तीन फेज इंडक्शन मोटर में रोटर साइड से होती है? रोटर साइड से कैस्केड नियंत्रण है, जबकि voltage, pole changing, supply frequency ये तीनों स्टेटर साइड की गति है, ठीक है। रोटर साइड से कैस्केड आएगा, बाकी तीनों स्टेटर साइड से है।
आगे सवाल पूछा है, पैनल बोर्ड में फेरूल का काम क्या है? फेरूल होता है तार के आगे यहाँ लगी हुई एक नंबरिंग प्रणाली होती है जिससे हमें वायर की पहचान आसानी से हो जाती है। इसका बिल्कुल सी उत्तर सही है, वायर की पहचान करने के लिए होता है। पैनल बोर्ड में गंदगी, पानी, कीट इत्यादि का प्रवेश नहीं हो तो इसके लिए ग्रोमेट लगता है, ठीक है ना। इससे क्या है, केबल पूरी पूरी आती है उस पैनल बोर्ड में। डी उत्तर आएगा, ये भी इसका बिल्कुल सही है। और पैनल बोर्ड में सुरक्षित तरीके से केबलों को ठीक करने, केबलों को पकड़ने के लिए जिस उपकरण का उपयोग करते हैं तो उसका नाम वायर क्लिप है। डी उत्तर आएगा, वायर क्लिप इसका बिल्कुल सही उत्तर है। और पचासवां सवाल कह रहा है कि पैनल बोर्ड में एक्स के रूप में दर्शित भाग का नाम क्या है? तो ये भाग है, इनमें से तारें गुजारी जाती है और तार गुजारने के लिए जो चीज़ बनी होती है उसको रेसवे कहा जाता है, ठीक है ना। रेसवे का मतलब होता है जिनके थ्रू तार पैनल बोर्डों में जाती है। ये चीज़ें तो दोस्तों आप प्रैक्टिकली जब काम करने जाओगे ना तो देखने को बहुत मिलेगी, ठीक है। बस दोस्तों यही थे पचास क्वेश्चन। आपका स्कोर कितना रहा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आप पास हो पा रही है या नहीं हो पा रहे हैं ये भी हमें ज़रूर बताना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर ज़रूर करना।